नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the news launcher के इस यूट्यूब मंच पर। दोस्तों, एक्स्ट्रा जुडिशियल प्रोसेस से यानी गैर न्यायिक तरीके से इस देश में कभी भी न्याय को सुनिश्चित नहीं किया जा सकता। अभी चंद दिनों पहले एक रिटायर्ड डीजीपी से मेरी बात हो रही थी और उन्होंने ये बातें जब कही, उस वक्त मेरी इस मुद्दे पर उनसे आंशिक असहमति थी, लेकिन आज इस मुद्दे पर उनसे पूर्णतः सहमति की स्थिति बनती हुई दिख रही है। और ऐसा क्यों दिख रहा है? क्योंकि उत्तर प्रदेश में ayodhya के milkipur इलाके में जिस सामूहिक व्यभिचार के मुद्दे को लेकर सपा नेता मोईद खान और कई लोगों पर जिस तरह से आरोप लगाए गए, कई लोगों को जिस तरह से यहां तक कि मोईद खान के घर और संस्थान को बुलडोजर से गिरा दिया गया, और इस बुलडोजर जस्टिस सिस्टम के साथ साथ एक धर्म विशेष से संबंधित होना, चुनावी नैरेटिव के लिए इस्तेमाल करना, और इन सब से आगे जाकर जिस व्यक्ति के ऊपर आरोप साबित करने का कोई पर्याप्त आधार न्यायपालिका को नहीं मिल रहा हो, उस परिस्थिति में क्या गुजर रही होगी उस व्यक्ति के ऊपर, उसके परिवार के ऊपर जिसका घर बुलडोजर से गिरा दिया जाए। आज milkipur के उस चर्चित सामूहिक व्यभिचार के आरोप वाले मामले में डीएनए रिपोर्ट लिफाफे में रखकर इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच के समक्ष पेश की गई। और जब यह रिपोर्ट पेश की गई तो उस DNA sample की रिपोर्ट को जब न्यायालय ने खोला तो वहां से कुछ और बात निकली। न्यायालय में जब वो रिपोर्ट खोली गई उसके बाद बताया गया कि डीएनए सैंपलिंग में डीएनए के सबूतों के आधार पर मोईद खान के नौकर का DNA sample ही मैच किया है, बाकी किसी का DNA sample मैच नहीं किया है। लेकिन घर और संस्थान बुलडोजर से किसके गिराए गए और क्यों गिराए गए? आखिर इस तरह से एक्स्ट्रा जुडिशियल प्रोसेस का अधिकार किसने दे दिया था? दरअसल इसके पीछे जो राजनीति की गई, एक तरफ समाजवादी पार्टी, दूसरी तरफ एक समुदाय विशेष, धर्म विशेष को बदनाम करने की कोशिश, और तीसरी तरफ पॉलिटिकल नैरेटिव सेट करने के लिए चुनाव में उत्तर प्रदेश में मिली हार, खासकर ayodhya फैजाबाद लोकसभा सीट पर मिली हार के बाद जो खींच थी, उस खींच को उतारने के लिए जिस तरह से इस घटना के इस्तेमाल की कोशिश की गई, इन सब पर आज एक गहरा धक्का लगा है। बड़ी बात यह है कि आज भी अपर महाधिवक्ता जो इस केस को देख रहे हैं, विनोद शाही, वो आज भी डीएनए सैंपलिंग को नकार रहे हैं। वो कह रहे हैं कि किसी एक का ही मैच हो सकता है, बाकियों का मैच नहीं हो सकता। कानून की व्याख्या क्या है मैं नहीं जानता, लेकिन जब DNA sample मैच नहीं हो सकता, कोई और सबूत नहीं है, कोई और इस मामले को लेकर के सिर्फ पीड़िता के बयान को लेकर जिस तरह से इस मामले को दर्ज किया गया, उसको आगे बढ़ाया गया, क्या इस आधार पर, किसी के बयान के आधार पर किसी को दोषी ठहराया जा सकता है?
DNA sample कुछ और कह रहा है। बहुत सारे लोग डीएनए सैंपलिंग की मांग उस समय कर रहे थे। भाजपा के लोग भी थे, सपा के लोग भी थे, आम जनता भी थी। सब कह रही थी कि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, DNA sample की जांच कर ली जाए। DNA sample भी आ गया, लेकिन DNA sample आने के बाद जो परिस्थितियां बनी है, क्या अब उसे नकार दिया जाएगा? दरअसल यह मामला न्यायालय में है, न्यायालय ही इस मामले पर आगे सुनेगी। कानूनी प्रक्रिया कैसे चलेगी न्यायालय तय करेगी, हम पत्रकारों का विषय नहीं है। लेकिन पत्रकारों का विषय और आम जनता का विषय ये जरूर है कि क्या इस देश में क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को बुलडोजर जस्टिस सिस्टम में तब्दील कर दिया जाएगा, और क्या किसी पर महज आरोप लगाकर किसी का भी घर बुलडोजर से गिरा दिया जाएगा, किसी के भी संस्थान और दूसरे प्रेमाइसेज को बुलडोजर से गिरा दिया जाएगा। एक तरफ इस सिस्टम पर सुप्रीम कोर्ट सख्त हुआ है, दूसरी तरफ कुछ ऐसे फैसले आ रहे हैं, कुछ ऐसे सबूत सामने आ रहे हैं अलग-अलग मामलों में, जिनमें जिसका घर गिराया गया, जिसके ऊपर बुलडोजर की ज्यादतियां देखने को मिली, वो पीड़ित पक्ष से कहीं दिखा नहीं। कई मामलों में ऐसा हुआ है। वो आरोपी पक्ष में की तरफ से भी अभियुक्त बनाने की कोशिश हुई, लेकिन उसे आरोपी सिद्ध नहीं किया जा सका। और आज तो डीएनए, DNA sample साफ-साफ कहता है कि मोईद खान का नौकर जिसका नाम राजू है, उसका सैंपल मैच कर रहा है, सैंपल राजू का मैच कर रहा है। घर गिराया गया, संस्थान गिराए गए मोईद खान के। हम में से बहुत से दर्शकों को यह बात जरूर मालूम होगी कि डीएनए क्या होता है। डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड उसका पूरा नाम है, जिसमें कई सारे सैंपल कलेक्ट होते हैं जिसको झुठलाया नहीं जा सकता। किसी के नाखून से, किसी के बाल से, शरीर के किसी भी अंग से डीएनए सैंपलिंग कराई जा सकती है। कई मामलों में इसका इस्तेमाल हुआ है। उत्तर प्रदेश के एक पूर्व मुख्यमंत्री का बेटा होने का दावा करने वाले व्यक्ति ने भी डीएनए सैंपलिंग की मांग की थी, वहां भी इसका इस्तेमाल हुआ था। और दूसरे कई मामलों में और इस्तेमाल हुआ है, कई बार साबित हुआ, कई बार नहीं हुआ। यही काम आज हुआ है। न्यायालय में DNA सैंपलिंग की रिपोर्ट गई है, लेकिन अब उसके बाद राजनीति करने वाले तमाम लोग चुप हैं। एक पक्ष चुप है, कल से दूसरा पक्ष इसमें आगे बढ़ेगा। दरअसल इसमें दो चीजें साफ दिखाई दे रही है। जब यह मामला सामने आया था, दरअसल फैजाबाद लोकसभा सीट के, जहां ayodhya में स्थित है, वहां की milkipur विधानसभा सीट का जहां का यह मामला है, वहां समाजवादी पार्टी के मौजूदा सांसद अवधेश प्रसाद, अवधेश प्रसाद कई बार milkipur के विधायक रहे और स्वाभाविक है कि जब समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता रहे हैं मोईद खान, तो अवधेश प्रसाद के भी करीबी होंगे।
और जब ayodhya की जो सीट है, फैजाबाद की जो सीट है, वो भारतीय जनता पार्टी चुनाव हार गई, परिस्थितियां दूसरी बन गई, तो उस पूरे मामले को दूसरी तरफ मोड़ने के लिए इस घटना का, जो घटना निश्चित तौर पर निंदनीय थी, उस घटना के राजनीतिक इस्तेमाल के लिए बुलडोजर भी आया, धर्म भी आया, संप्रदाय भी आया, राजनीति भी आई, और इन सब से आगे बढ़कर रोटी सेंकने की कवायद भी आई, राजनीतिक रोटी सेंकने की। और इस कवायद के ऊपर आज पर्दा पड़ गया है। और जब पर्दा पड़ गया है तो विनोद शाही अपर महाधिवक्ता, जो स्वाभाविक है सरकार के अपर महाधिवक्ता है, तो सरकार के अपर महाधिवक्ता होने के कारण वो इस मामले को, डीएनए को गलत साबित करने की कोशिश करेंगे। वकील है, उनका ये काम है, क्योंकि वो पीड़िता के पक्ष से लड़ रहे हैं। और ये मामला सबको पता है कि इस तरह के जो मामले होते हैं वो मामले दरअसल स्टेट केस होते हैं, सरकारी केस होते हैं, तो सरकार की तरफ से ही वह सरकारी वकील को उसमें लड़ना होता है। लेकिन सवाल ये उठता है कि इस मामले को लेकर जिस तरह की पूरी की पूरी गतिविधि चली, कई दिनों तक गोदी मीडिया की डिबेट चलती रही, कई दिनों तक इसको लेकर नैरेटिव सेट किया जाता रहा। लोकसभा चुनाव के बाद की परिस्थितियों में ऐसा लगा कि उत्तर प्रदेश ही नहीं पूरे देश में यही एक मुद्दा है, इसी मुद्दे से देश की जीडीपी बढ़ेगी, जिसी देश की जीडीपी गिरेगी, इसी मुद्दे से देश में महिला सुरक्षा सुनिश्चित हो जाएगी, इसी मुद्दे से इस देश में गुड गवर्नेंस कायम हो जाएगा। तमाम बातें कही गई। दरअसल दुष्कर्म या व्यभिचार की कोई भी घटना निंदा करने योग्य है, पब्लिक डोमेन में उसे आना चाहिए, चाहे वो मणिपुर की घटना हो, चाहे वो milkipur की घटना हो, चाहे वो महाराष्ट्र की घटना हो, सारी घटनाएं हैं। लेकिन आज देखिए, राम रहीम को जब चुनाव आता है पेरोल पर छोड़ दिया जाता है, और milkipur में राजनीति, मोईद खान के मामले में राजनीति, DNA sample सामने आने के बाद, पुष्टि के बाद स्वाभाविक है कि अब इस पर न्यायिक गतिविधि आगे बढ़ेगी। अब जुडिशियरी में नए सिरे से एक पक्ष खुद को बेगुनाह साबित करने की कोशिश करेगा, दूसरा पक्ष उसे गुनाहगार साबित करने की कोशिश करेगा। लेकिन इन सब के बीच जिस ढंग से सियासत इस पर चली, जिस ढंग से सियासत आगे चलाने की कोशिश होगी, उसमें उन लोगों को भारी घाटा होगा जो लोग इसे सियासत का मुद्दा दूसरे नजरिए के साथ बनाना चाहते थे। अभी उत्तर प्रदेश में 10 सीटों पर उपचुनाव होने हैं, और जब 10 सीटों पर उपचुनाव होने हैं तो वहां इस मुद्दे को जैसे भुनाने की उम्मीद थी, अब इसे भुनाया नहीं जा सकेगा। इसलिए नहीं भुनाया जा सकेगा क्योंकि इसमें सांप्रदायिक एंगल DNA सैंपलिंग के मामले ने खत्म कर दिया। और जब एंगल सांप्रदायिक ना हो तो भारतीय जनता पार्टी बोलती नहीं है। मणिपुर का मौ क्यों नहीं निकला? क्योंकि मणिपुर में मौ तो था, मुसलमान नहीं था।
महाराष्ट्र में जो घटना है उस पर क्यों चुप्पी थी? क्योंकि वहां भी वो एंगल नहीं था। वो एंगल ढूंढा जाता है, चाहे वो शाहरुख खान के बेटे के मामले में हो जो आरोप ही झूठा निकला, क्योंकि वहां खान लगा हुआ था, चाहे वो मामला सीलमपुर का रहा हो, चाहे वो मामला किसी दूसरे इलाके का रहा हो। सियासत अपनी गति से चलती रहती है, लेकिन सियासत में यह बहुत कम देखा गया कि किसी मुद्दे पर नैरेटिव सांप्रदायिक आधार देकर तैयार किया जाए। दिल्ली में इतना विभत्स कांड जिसने पूरे देश के जनमानस को झकझोर दिया, तब मीडिया का जमीर बचा हुआ था, वो था निर्भया कांड। मामला मुद्दा बना, राजनीतिक दलों ने मुद्दा बनाया, लेकिन सांप्रदायिक या जातीय राजनीति उसमें नहीं हुई, क्योंकि सियासत का स्तर तब तक उतना नीचे नहीं गया था जितना आज दिख रहा है। तब तक सियासत उस ढंग से प्रदूषित नहीं हुई थी जितनी आज हो गई है। लेकिन आज की परिस्थिति को देखें, आज की परिस्थिति में क्या है? आज की परिस्थिति में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री अपनी चुनावी सभाओं में कहते हैं कि जम्मू एयरपोर्ट पर किसी ने उनको राम राम कहा तो पीछे मुड़कर देखे तो कोई मौलवी साहब थे। मौलवी साहब ने किसी को राम राम कहा, यह चुनावी सभा में बताने की जरूरत है। और यह भी बताने की जरूरत है कि 370 की वजह से राम राम कहा। ये हालात, विमर्श का स्तर सियासत में यहां तक आ गया है। विमर्श का स्तर आपने पहले भी देखा कि कपड़ों से बलवाइयों की पहचान करने की स्तर तक आ गया था। विमर्श का स्तर आपने पहले भी देखा कि इस देश में बलवाइयों को उल्टा टांग देने की बात गृह मंत्री बिहार में और दूसरे इलाकों में करते हुए नजर आए थे। कितने लोगों को उल्टा टांग पाए नहीं पता, लेकिन यही उल्टा टांगने की प्रवृत्ति बुलडोजर जस्टिस सिस्टम को जन्म देती है, जिस बुलडोजर जस्टिस सिस्टम के तहत ना तो पीड़ित को न्याय मिल पाता है और न ही जिसे आरोपी साबित होना चाहिए, जिसके, जिसकी दोष सिद्धि होनी चाहिए, कई मामलों में उसकी दोष सिद्धि भी नहीं हो पाती है। मामला रफा दफा हो जाता है। लेकिन जब मामला डीएनए तक आ गया, डीएनए सैंपलिंग रिपोर्ट तक आ गई, तो अब बड़ा सवाल यह है कि आखिर मोईद खान के ऊपर जो गुजरी है, उनके परिवार के ऊपर जो गुजरी है, बुलडोजर जस्टिस सिस्टम ने जितना नुकसान आर्थिक और सामाजिक तौर पर उन्हें पहुंचाया है, क्या न्यायालय यह आदेश देगी कि जितने की प्रॉपर्टी को बुलडोजर से जमींदोज किया गया उस प्रॉपर्टी की कीमत को सरकार अदा करे? बुलडोजर चलवाने का आदेश देने वाले अधिकारी अपनी सैलरी से, अपने पीएफ से अदा करें। क्या यह आदेश न्यायालय देगी?
क्योंकि इस तरह के मामलों में इस तरह के आदेश की बेसब्री से लोगों को प्रतीक्षा होती है कि आखिर किसी के सामाजिक आर्थिक नुकसान की भरपाई कौन करेगा, जो चाहे अनचाहे किसी बेगुनाह या किसी ऐसे व्यक्ति को जिसके खिलाफ आरोप को सिद्ध करने लायक पर्याप्त सबूत नहीं हो या सबूत बनाए भी नहीं जा सकते हो, उसे कैसे न्याय मिलेगा। अब न्याय का एक पक्ष जहां उस पीड़िता के पक्ष में खड़ा है, उसे न्याय मिलना ही चाहिए, निश्चित मिलना चाहिए, वही न्याय तो मोईद खान को भी मिलना चाहिए। और मोईद खान को न्याय दिलाने के लिए क्या योगी आदित्यनाथ का उत्तर प्रदेश का सिस्टम, प्रशासन न्यायपालिका के साथ सहयोग करने के लिए किस हद तक तैयार है, ये एक अलग सवाल है। पीड़िता को न्याय दिलाने के लिए जुडिशियरी के पास जब DNA sample आ चुका तो ये मामला कितनी जल्दी अंजाम तक पहुंचता है, दूसरा सवाल है। तीसरा सवाल, जिस भारतीय न्याय संहिता को जमीन पर उतारा गया, क्या वो बीएनएस और उसके पहले की आईपीसी, इस मामले में अब दोनों पक्ष कहीं ना कहीं न्याय की प्रतीक्षा कर रहे हैं, क्या उनके साथ न्याय करने की स्थिति बना रहा है? आगे आगे देखते जाइए। जस्टिस चंद्रचूड़ जो देश के मास्टर ऑफ रोस्टर कहे जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को मास्टर ऑफ रोस्टर कहा जाता है, वो खुद कहते हैं कि न्यायपालिका के निर्णय की भी आलोचना होनी चाहिए। तो क्या इस मामले में जिस ढंग से आगे कार्रवाई बढ़ी है और जिस ढंग से बुलडोजर का इस्तेमाल हुआ है और उस बुलडोजर सिस्टम को मोईद खान के मामले में न्यायालय कुछ ऐसा करेगा जिससे न्यायालय आलोचना की जगह प्रशंसा का पात्र बने? आमतौर पर इस देश की न्यायालय, इस देश के जो भी न्यायालय है, ज्यादातर मामलों में प्रशंसा का पात्र बनते रहे हैं और न्यायालय को ऐसा होना भी चाहिए। लखनऊ बेंच की भी एक प्रतिष्ठा रही है, इलाहाबाद हाई कोर्ट के लखनऊ बेंच की। आने वाले वक्त में दोनों पक्षों को, चाहे पीड़िता हो या पीड़ित मोईद खान, मोईद खान हो, दोनों पक्षों को न्याय की प्रतीक्षा रहेगी। और इन सब से आगे बढ़कर ये DNA sample रिपोर्ट उनके ऊपर एक जोरदार मानसिक और बौद्धिक तमाचा है, जो लोग इसको लेकर बहुत सस्ते और घटिया स्तर की राजनीति कर रहे थे। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।